दोस्तों यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल भर्ती के रिजल्ट का इंतज़ार करते हुए अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि अगर देखा जाए, सोशल मीडिया पर जितने भी लेखपाल के अभ्यर्थी हैं वो लगातार सक्रिय बने हुए हैं। लोग सर्च कर रहे हैं कि भैया हमारा रिजल्ट कब तक आ जाएगा। तो फाइनली इस वीडियो में हम साझा करेंगे आपका जो लेखपाल का रिजल्ट है वो कब तक आएगा। आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं ऑफिशियल नोटिस का, तो बिल्कुल हम इस पर भी चर्चा करेंगे। नीचे यहाँ रिजल्ट के बाद सिर्फ एक ही मुद्दा आ रहा है कि आखिरकार कितने कट ऑफ वालों का इसमें सिलेक्शन हो रहा है, ठीक है, इस पर भी चर्चा होगी। और यहाँ कोई भी भर्ती प्रक्रिया है, ठीक है, जब उसका Final result आता है तो एक मुद्दा और आता है कि भैया नियुक्ति पत्र कब तक मिलेगा। तो नियुक्ति पत्र पर भी हम चर्चा करेंगे। और यहाँ कैसे चेक करें अपना रिजल्ट, जाहिर सी बात है हर किसी के मन में ये प्रबल इच्छाएं होंगी कि भैया हम रिजल्ट को कैसे चेक करेंगे। हालांकि ये ज़्यादा खास मुद्दा तो नहीं है रिजल्ट चेक करने का, चूँकि रिजल्ट चेक करना हर किसी अभ्यर्थी को आता है। तो फाइनली हम इन सभी मुद्दों पर चर्चा करेंगे। दोस्तों मैं हूं संजय, आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मैं निवेदन करूंगा कि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, आप रिजल्ट का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। रिजल्ट का जहां तक सवाल है, आ, सूत्रों के अकॉर्डिंग से ऐसा कहा जा रहा है कि आपके बीच में आज देर रात यानी अगर कहा जाए लगभग सात, आठ या नौ बजे तक आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। हालांकि अगर देखा जाए अभी कहीं ये बिल्कुल पुख्ता अपडेट नहीं है, ठीक है, आ, सिर्फ आ, लोगों के द्वारा ये चीज़ें कही जा रही हैं। हालांकि जब तक यूपी ट्रिपल एस सी इसके संदर्भ में कोई लिखित तौर पर जो है कहीं से सूचनाएं नहीं मिलती हैं आयोग से, तब तक हम इस चीज़ को पुष्टि नहीं करते हैं। लेकिन सोशल मीडिया पर सिर्फ एक ही मुद्दा है कि लगभग सात से आठ या नौ बजे के मध्य आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। अगर ऐसा होता है तो बिल्कुल आप चैनल पर बने रहिएगा, चैनल के माध्यम से हम आपको इन्फॉर्म ज़रूर करेंगे, ठीक है। यहाँ आप इंतज़ार कर रहे हैं कि आखिरकार हमारी कट ऑफ कितनी जाएगी। कट ऑफ बेसब्री से आप देख रहे हैं, देखिए कट ऑफ भी हम आपको दिखाना चाहेंगे। देखिए ये कट ऑफ हालांकि अगर देखा जाए हम आपके बीच में पहले ही बता चुके हैं कि फाइनल आपकी सिलेक्शन वाली कट ऑफ है ये, ठीक है। यहाँ देखिए हमने सीटों का बंटवारा भी किया है, कितनी सीटें जनरल की हैं, ओबीसी की कितनी सीटें, ईडब्ल्यूएस की, फीमेल की और सर एससी की, और यहाँ एसटी की है, सर्विसमैन की है और फ्रीडम फाइटर की हैं। यहाँ अठहत्तर से साढ़े उन्यासी जनरल की हैं, ओबीसी की साढ़े सतहत्तर से अठहत्तर दशमलव दो पाँच, ई डब्ल्यू एस की अठहत्तर से साढ़े उन्यासी, फीमेल की सतहत्तर से अठहत्तर, एस सी की पचहत्तर छिहत्तर, और एसटी की कट ऑफ जो है वो देख पा रहे हैं सड़सठ दशमलव सात पाँच से उनहत्तर और सर्विसमैन की अड़सठ दशमलव पाँच से उनहत्तर दशमलव पाँच और फ्रीडम फाइटर की बहत्तर से तिहत्तर, इनके जो फाइनल कट ऑफ है वो बनने जा रही है, ठीक है। ये बिल्कुल फैक्ट कट ऑफ है। अभी आपके बीच में जब ऑफिशियल कट ऑफ आएगी तो आप उससे मिलान करिएगा, बिल्कुल आप बहुत ज़्यादा से ज़्यादा प्लस माइनस एक या दो का अंतर पाएंगे, इससे ज़्यादा आपकी कट ऑफ नहीं बनने वाली, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आप समझ गए हैं। अब यहाँ एक चीज़ और आपके मन में आ रहा है, नियुक्ति पत्र कब मिलेगा। अच्छा, यहाँ ध्यान दीजिएगा, उससे पहले आ, रिजल्ट को हम कैसे चेक करेंगे। देखिए, रिजल्ट चेक करने का सबसे आसान सा तरीका है, अभी कोई लिंक जारी नहीं हुई है, ठीक है, नहीं तो हम आपके बीच में विथ प्रूफ बताते, लेकिन ध्यान दीजिएगा आप U P triple S C government dot in की वेबसाइट पर विजिट करेंगे, वहाँ से देख सकते हैं, या तो आप सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर भी जा कर के आप अपने रिजल्ट को देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ सवाल आपके मन में आ रहा होगा कि आखिरकार नियुक्ति पत्र कब मिलेगा, तो ध्यान दीजिएगा, नियुक्ति पत्र का जहाँ तक सवाल है, मैंने आपको पहले ही बताया है कि नियुक्ति पत्र आपका इस भर्ती का बहुत जल्द मिलेगा। क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी आयोग जो है लगातार अगर देखा जाए तो हमारे बीच में लेखपालों की कमियां हैं। हम आपको हमेशा यही बता रहे हैं कि लेखपालों की कमी को देखते हुए नियुक्ति पत्र वितरण में आपका विलंब नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पहले ही आपको पता है, आ, उसके पहले लगभग डेढ़ से दो महीना पहले माननीय मुख्यमंत्री जी का आदेश भी हो चुका है नई भर्ती के विज्ञापन का। नई भर्ती का विज्ञापन इसी कारण फंसा हुआ है क्योंकि अभी एक भर्ती फाइनल नहीं हुई, दूसरी भर्ती को देना बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो जैसे ही आपको पता है एक एक लेखपाल के भरोसे कई ग्राम पंचायत हैं, ठीक है, और कई ग्राम पंचायत को देखने में लेखपालों की समस्याएं हो रही हैं। तो ऐसी समस्याओं से निजात पाने के लिए जो है, जो लेखपाल भर्ती फाइनल आपके बीच में आज जिसका रिजल्ट आ रहा है, उसका नियुक्ति पत्र अगले लगभग ये मानकर चलिएगा एक से डेढ़ महीने के अंदर हर हाल में जो है वितरित कर दिया जाएगा। लोग चुनाव की बात कर रहे हैं, चुनाव में फंसेगा, ऐसा कुछ नहीं, कतई चुनाव में नहीं फंसेगा। आप नोट करिएगा, चुनाव से पहले हर हाल में इस भर्ती को फाइनल करने का एक परम उद्देश्य है, ठीक है। तो आशा करते हैं दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो समाप्त करते, थैंक्स, धन्यवाद।